उसके बाद हम बात करेंगे measurement of central tendency. Central tendency का मतलब क्या होता है? Central tendency का मतलब होता है एवरेज वैल्यू या सेंट्रल वैल्यू, ठीक है। मतलब कोई भी डिस्ट्रीब्यूशन है, कोई भी हमारा डेटा है, उसकी एक एवरेज वैल्यू निकालो। या मैंने आपसे पूछा कि भाई आपका जो है डेली का कितना कन्वेंस लगता है, डेली का कितना खर्चा होता है, आपने बोला सर मेरे किसी दिन सौ लग जाता है, किसी दिन डेढ़ सौ, किसी दिन ज्यादा भी लग जाता है, किसी दिन कम भी लग जाते हैं। तो मैंने तो मैंने आपसे पूछा कि भाई आप एक एवरेज बता दीजिए, तो आपने क्या करा, सारे मंथ का जो खर्चा है वो आपने ऐड करा और खर्चा ऐड करने के बाद नंबर ऑफ डेज से आपने डिवाइड कर दिया। फिर आपने ये बता दिया कि मुझे ऑन एन एवरेज मुझे जो वो इतना खर्चा मेरा लग जाता है, ठीक है। तो ये चीजें मेरी इसमें आती है। तो इसका मतलब क्या होता है, एक Central tendency या एक सेंट्रल वैल्यू जो हमारे एंटायर डेटा को रिप्रेजेंट करेगी, ऑन एन एवरेज हमारा इतना डेटा, इतना जो वैल्यू है वो हमारी लग जाती है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, Central tendency. सेंट्रल का मतलब क्या होता है कि मिडिल वैल्यू या ऑन एन एवरेज हमारी वैल्यू जो है, जो हमारी एंटायर डेटा को रिप्रेजेंट करेगी, तो उसको हम क्या बोल देते हैं, सेंट्रल वैल्यू बोल देते हैं या Central tendency बोल देते हैं, ठीक है। कई बार हम इसको हम एवरेज भी कह देते हैं या सेंट्रल लोकेशन या सेंटर ऑफ the distribution. मतलब हमारा जो एंटायर डेटा है उसके लिए एक सेंट्रल प्रॉब्लम या सेंट्रल डिस्ट्रीब्यूशन हम क्रिएट करते हैं, तो उसके लिए हम उसको क्या कह सकते हैं, Central tendency हम कह सकते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ हमारे जो मोस्ट कॉमन जो मेथड होते हैं वो हमारे Mean, Median, Mode, इन चीजों को हम यूज कर सकते हैं। मतलब ये हमारे Central tendency में ही आते हैं आपके Mean, Median, Mode, ठीक है। तो Central tendency बेसिकली क्या करता है कि a population large set of the observation of similar nature, ठीक है। इसमें दो चीजें आपको देखनी है, पॉपुलेशन क्या होती है और सैंपल क्या होती है। पॉपुलेशन जो होती है वो हमारा बड़ा एरिया होती है और सैंपल जो होती है उसका एक छोटा छोटा सा पोर्शन होती है जो हमारी एंटायर पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करेगी, ठीक है। सैंपल जो वो हमें बहुत सोच समझ के डिसाइड करना पड़ता है, क्योंकि हम मतलब जब हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बड़ी होती है तो it is not possible to collect the data from the entire population, so we have to select the sample from the population. और जो हम सैंपल सिलेक्ट करेंगे वो हमें बहुत सोच समझ के हमें सिलेक्ट करना पड़ेगा ताकि ये जो है हमारी एंटायर पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर सके। तो हम ये भी देख सकते हैं कि हमारा जो सैंपल का जो रिजल्ट आएगा वही हमारा रिजल्ट होगा, किसका, पॉपुलेशन का रिजल्ट हमारा वही होगा। तो इसलिए हम जो वो ये चीज थोड़ा सा सोच समझ के अपना डिसाइड करते हैं कि जब भी हमारा बिजनेस इसमें आगे अप्लाई होगा तो कैसे हम उसमें बिजनेस में इन चीजों को देखेंगे। चलिए, तो Central tendency में हमारा क्या क्या आएगा, Mean, Median और आपका Mode, ठीक है। देखिए उससे पहले मैं आपको एक चीज बता दूं, Central tendency को हम दो तरीके से डिवाइड करते हैं। एक होता हमारा मैथमेटिकल एवरेज और एक होता है हमारा पोजिशनल। जो Median और Mode जो है ये हमारे पोजिशनल में आते हैं, ये चीज ध्यान रखना जरा। Median और Mode जो है वो हमारे पोजिशनल में आते हैं और जो Mean है वो हमारा मैथमेटिकल में आता है। मैथमेटिकल में आपका जो है वो हमारा क्या आएगा, Mean आएगा, और Median और Mode जो है वो आपका किस में आ जाएगा, पोजिशनल में आ जाता है। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। देखिए Mean क्या होता है, Mean का मतलब होता है एक एवरेज वैल्यू होती है जो हमारी डेटा को रिप्रेजेंट करेगी और ये देखेगी कि भाई हमारा जो एंटायर डेटा है उसकी एवरेज वैल्यू हमारी क्या है। इसको हम एवरेज भी कह कह सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि मतलब जितना भी जो डेटा है हमारा उसको सबको सम करो और सम करने के बाद उससे जो वो जितना भी नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है उनसे डिवाइड कर दो। तो इसका क्या बोलेंगे हम, sum of all observation, sum of all observation divided by number of observation. ठीक है, अब इसमें जैसे मान लो हमारा डेटा है फाइव सिक्स सेवन और एट। ठीक है, मान लो ये कोई डेटा है हमारा, इन सब इसका अगर मुझे एवरेज निकालना है तो मैं कैसे निकालूंगा, five plus six plus seven plus eight, छः और पाँच ग्यारह और सात अठारह, अठारह आठ छब्बीस, छब्बीस डिवाइड बाय चार। ठीक है, ट्वेंटी सिक्स डिवाइडेड बाय फोर, तो इससे आपको जो है वो सिक्स पॉइंट समथिंग आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो वो इजीली आप जो इससे कैलकुलेट कर सकते हो। ऐसे ही आप जो वो इसमें जो वो दो तीन चीजें निकालोगे, ज्योमेट्रिक Mean, हार्मोनिक Mean और आपका खाली नॉर्मल अर्थमेटिक Mean भी निकाल सकते हो। अर्थमेटिक Mean आपका दो तरीके का आएगा, सिंपल और वेटेड वेटेड एवरेज Mean. ठीक है, तो इसमें वेटेज वाले में आपको वेटेज दी होती है, उसको पहले नॉर्मल उससे मल्टीप्लाई करो फिर डिवाइडेड बाय, उसमें आप ऐसा कर सकते हो sigma W X divided by sigma W, ये वेटेज Mean का फॉर्मूला होता है। ठीक है, तो इससे आप जो वो जितनी भी वैल्यूज हैं उनको आप क्या करोगे, कैलकुलेट करोगे और कैलकुलेट करने के बाद आप जो टोटल वेट है उससे आप डिवाइड कर दोगे। ठीक है, तो इसमें आपका जो ज्योमेट्रिक Mean, हार्मोनिक Mean और वेटेड Mean ये भी हमारा इसमें कैलकुलेट होता है। ठीक है, तो इसको भी मैं डिटेल में बताऊंगा जरा क्या क्या चीजें होती हैं आपकी। अर्थमेटिक Mean कैसे कैलकुलेट करोगे, ज्योमेट्रिक Mean कैसे कैलकुलेट करोगे और आपका हार्मोनिक Mean कैसे कैलकुलेट करोगे।
उसके बाद नेक्स्ट है आपका Median. Median का क्या मतलब होता है? Median का मतलब होता है मिडिल मोस्ट वैल्यू, ठीक है, जो आपकी पोजीशन को रिप्रेजेंट करेगी। अगर एक और नंबर हमारा उसमें ऐड हो जाएगा या एक और नंबर हमारा घट जाएगा तो उससे हमारी जो वैल्यू है वो चेंज हो जाएगी। उसके हिसाब से हम इन चीज़ों को देख सकते हैं कि हमारी जो वैल्यू है उस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, देख सकते हैं कि भाई कौन सी चीज़ हमारी कहाँ पर रिप्रेजेंट होगी, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे मिडिल मोस्ट वैल्यू होती है, हमारा जितना भी डेटा होता है उसकी मिडिल मोस्ट वैल्यू जो होती है हम यहाँ पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले अपनी जो वैल्यूज हैं उनको आप क्या करोगे, असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर में आप प्लेस करोगे। उसके बाद उनकी मिडिल मोस्ट वैल्यू आप निकालोगे। जैसे मान लो आपको ये डेटा गिवन है, ठीक है, 23, 21, 18, 16, 15, 13, 12, 10, 9, 7, 6, 5, 2, ठीक है। तो यहाँ पर देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, ठीक है, और ये 13। तो अगर हम देखें तो इसमें आपका जैसे 4 आपने इधर से छोड़ दी और 4 आपने इधर से छोड़ दी, 2 आपने इधर से छोड़ दी, 2 इधर से छोड़ दी, तो मिडिल में आपकी एक वैल्यू आएगी, क्या आएगी, 12, ठीक है। अगर मान लो एक नंबर और होता हमारा यहाँ पे 1 होता तो हमारी मिडिल में दो वैल्यू आती, तो दोनों को आप ऐड करो तो उनका आप एवरेज निकाल दो, ठीक है। तो वो हमें देखना पड़ेगा कि भाई हमारे मिडिल में कितनी वैल्यू आ रही है, सिंगल वैल्यू आ रही है तो वही हमारा डेटा रहेगा। लेकिन वो हम कब निकालेंगे, पहले आप इस डेटा को सीरीज में अरेंज करोगे, मतलब असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में, और उसके बाद आप उसको कैलकुलेट कर सकते हो, ठीक है। ऐसे ही आपका आता है Mode. तो Mode में आप क्या देखोगे,
अंतर होता है।
Mode का मतलब होता है हाईएस्ट अकरिंग फ्रीक्वेंसी नंबर, मतलब जिस नंबर की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा होती है उस नंबर को हम क्या बोल देते हैं, Mode बोल देते हैं। तो Mode आप कैसे कैलकुलेट करोगे कि जैसे मान लो ये डेटा है five four three two three two one five five, ठीक है। तो यहाँ पर आपका देखो 5 जो है वो कितनी बार आ रहा है, 3 टाइम्स आ रहा है, और 2 आ रहा है आपका 2 टाइम्स, और बाकी ये जो नंबर है वो 1 1 टाइम्स आ रहा है। तो इसमें आपका जो 4 है वो भी आपका 2 टाइम्स आ रहा है, ठीक है। ये आपका 1 जो 1 टाइम और ये 3 जो आपका 1 टाइम। तो इसमें आपका जो हाईएस्ट अकरिंग फ्रीक्वेंसी कौन सी है हमारी, 5, ठीक है, जो कि कितनी बार रिपीट हो रहा है आपका, 3 बार रिपीट हो रहा है। तो इसमें आपका जो Mode है वो आपका क्या आ जाएगा, Mode आपका आ जाएगा 5, ठीक है। तो Mean मैंने आपको बताया, Median मैंने आपको बताया और आपको Mode बताया, ठीक है। तो उसके बाद मतलब जो है नेक्स्ट क्लास जो हमारी रहेगी, नेक्स्ट क्लास में हम इन चीज़ों को और ज़्यादा एक्सप्लेन करेंगे कि हमारा जो अर्थमेटिक Mean क्या होता है, ज्योमेट्रिक Mean क्या होता है, हार्मोनिक Mean क्या होता है, इनके एक एक क्वेश्चन, ठीक है। और उसके बाद आपका Median क्या होता है, Median को किस तरीके से आप कैलकुलेट करोगे, Mode क्या होता है, Mode के कौन कौन से फॉर्मूले होते हैं आपके कैलकुलेट करने के, ठीक है। उसमें आपका जो है Median को कैलकुलेट करने का भी आपका फॉर्मूला होता है और Mode को कैलकुलेट करने का भी आपका फॉर्मूला होता है। तो ये चीज़ें आपको जो वहाँ पे कैलकुलेट करनी है। जब ये चीज़ें आपकी कंप्लीट हो जाएंगी तो इसमें आपका जो है फिर आप डिस्पर्जन पर आ जाओगे।
ठीक है, तो बाकी ये जो चीजें हैं वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो thank you guys for watching this video. I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसमें जो भी क्वेरी आपके, जो भी कमेंट है आपके, कोई भी क्वेरी है, कोई भी कमेंट है तो वो आप कमेंट सेक्शन में टाइप कर सकते हैं, ताकि हम आने वाले वीडियोस में आपके लिए एक बेटर कंटेंट क्रिएट कर सकें और उनके पॉइंट्स को कंसीडर कर सकें। So thank you guys, have a nice day.